नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, हेलो, हाय, केम छो, क्या हाल चाल गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है शिवम गुप्ता और आप देख रहे हो इंजीनियर्स अड्डा। यहाँ पर मैं आ चुका हूँ आप सभी लोगों के लिए। जल्दी से जल्दी आप सभी लोग भी आ जाएं। Good evening guys, good evening, good evening, good evening. कैसे हैं आप सभी? Hello Ashiq, hi Sonu, hi Subir, hello Prakash, hi Shubhraj, hi Ayush, hello Dilip, hello Ravi, hi Manju, hello M S D two E, hi Lokesh, hello Ravi, hi Prashant, hello Ajit. Good evening, good evening, good evening. कैसे हैं सभी गाइस? सब बढ़िया, सब चंगा, सब बढ़िया चल रहा है, सब अच्छा चल रहा है। हेलो प्रज्ञा, हाय निखिल, राधे राधे भाई फ्रॉम राजधानी। अरे दिल्ली में हो क्या आप? ओके, तो चलो गाइस फिर शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। कोशिश करते हैं इसको थोड़ा सा और बढ़िया तरीके से, अच्छे तरीके से इसको प्लान आउट करने के लिए, राइट। तो चलो गाइस आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर ओके चलो तो आगे बढ़ते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। ओके, मुझे लगा दीप जैसे नाम सुना, मुझे लगा दीप सर आ गए क्या। ओके तो गाइज अगर आप लोगों ने एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो किसका इंतजार, जल्दी से जा मेरे यार और कर ले डाउनलोड। किसको? अड्डा 247 के ऐप को, क्योंकि यहाँ पर आपको daily quizzes, current affairs, magazine सब कुछ मिलता है यार। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, जरूर डाउनलोड करना। आगे बढ़ेंगे आज के मोटिवेशन पे, और जो मोटिवेशन कहता है that every accomplishment starts with the decision to try. भाई साहब किसी भी चीज को कंप्लीट करना है तो पहले एक डिसीजन लेना पड़ेगा ना कि शुरुआत तो करो, और जब तक तुम शुरुआत नहीं करोगे तब तक तुम्हारा मिशन अकम्प्लिश्ड कैसे होगा, समझ रहे हो? तो किसी भी चीज की शुरुआत या फिर किसी भी चीज को खत्म करने के लिए at least you should try. तो एक डिसीजन लो कि भाई मुझे ट्राई करना है और मैं बढ़िया तरीके से अपना मन लगा के ट्राई करूंगा और जरूर होगा। कठिन से कठिन सब्जेक्ट होगा, जब तक तुम उसमें जाओगे नहीं तब तक कैसे पता चलेगा, है ना। तो एक बार कोशिश करो कि आप लोगों को कोई भी चीज स्टार्ट करनी है तो स्टार्ट कर दो, क्योंकि स्टार्ट ही सबसे ज्यादा टफ होता है। मेरे साथ भी ऐसा ही है, मेरे साथ भी स्टार्ट सबसे ज्यादा टफ होता है, समझ रहे हो? तो वही वाली चीजें हैं। चलो फिर आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले चलते हैं हम लोग हमारे पहले क्वेश्चन पे। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा है single stage piston compressor are used to compress air up to the pressure approximately up to dash bar. अब इसका आंसर आप सभी लोगों को देना है, फटाफट से आप सभी आंसर देंगे। आज के क्वेश्चंस थोड़े से मैं स्टैटिक क्वेश्चंस लेकर के आया हूं, डायनेमिक क्वेश्चंस नहीं है। मतलब अगर आपको नॉलेज है या फिर अगर आपने पढ़ा हुआ है या फिर थोड़े से भी कॉन्सेप्ट्स आपको पता है तो फिर आप इसका आंसर दे पाओगे। अगर कॉन्सेप्ट्स में थोड़ा सा भी कहीं इधर उधर है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आप फंस सकते हो, ठीक है। जल्दी से जल्दी सभी लोग आंसर देने की कोशिश करेंगे। Hello Pannelal, option number A दिया जा रहा है भाई, सिंगल स्टेज कंप्रेसर है। और मैंने क्या आप लोगों को 5 बार पढ़ाया हुआ है, कम से कम 10 बार तो पढ़ाया होगा।
दस बार ये पढ़ाया होगा कि सिंगल स्टेज कंप्रेसर का जो प्रेशर जाता है वो अप्रोक्सीमेटली पांच बार तक जाता है। यस, तो इसका correct answer option number A है, ए पर ताला लगा दीजिएगा, option number A absolutely correct है। और ऑप्शन नंबर डी पचास बार मत दे देना दीप, है ना, option number A is absolutely correct है, राइट। ओके चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा गाइस। अगला क्वेश्चन कह रहा है dash is a type of anti frictional bearing. कह रहा है इनमें से कौन सी anti frictional type of bearing होती है, बताइए। Anti frictional type of bearing basically कौन सी एंटी फ्रिक्शनल होती है, ऑप्शन में कौन सी है वो भी हम जानेंगे और बेसिकली होती कौन सी है वो भी हम जानेंगे, बताइए। Option number D needle. Basically guys according to the option इसका correct answer option number D needle है, बिल्कुल सही आंसर है। और आप सभी लोगों को बता दूं कि यहां पर जो आप लोगों की बॉल या फिर रोलर होती है, बॉल ऑब्लिक रोलर, राइट, जिसमें हायर पेयर बनता है, ये एंटी फ्रिक्शनल होती है, है ना। बॉल बियरिंग्स जो होती है बेसिकली जो बॉल बियरिंग्स होती है वो एंटी फ्रिक्शनल बियरिंग होती है। अब उसी बॉल को पकड़ करके आप लोगों ने नीडल बना दी, अब नीडल भी कहीं ना कहीं आप लोगों की एंटी फ्रिक्शनल में आ जाएगी अकॉर्डिंग टू द ऑप्शन. अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और आता है, हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग का क्या काम है? पेडेस्टल और कॉलर ये सब तो बहुत ही छोटी छोटी सी है। हाइड्रोस्टैटिक के बारे में क्वेश्चन आता है कि हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग कहाँ पर यूज होती है, बताइए। Option number C hydrostatic bearing का कहां पर यूज होता है? और रवि तुम पहले आंसर दे दो, बाद में बताना कुछ भी, है ना। हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग का कहां पर यूज होता है याद होगा, तुम लोग पढ़ के बैठे हो, दस दिन बाद एग्जाम है, पता तो होगा भाई हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग के बारे में। बताइए जरा हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग का कहां पर यूज होता है? लिफ्टिंग हैवी लोड्स, अच्छा। मशीन डिजाइन का रिवीजन करा दीजिए सर, रिवीजन ही चल रहा है, आप बताओ। प्रेशर ऑफ लुब्रिकेशन, अच्छा। हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग, अच्छा ये बता दो hydrostatic bearing high speed bearing में आएगी या लो स्पीड बियरिंग में आएगी? मतलब जहां पर हाई रोटेशन होगा, एन की value number of rotation per minute जो आप बोलते हैं revolution per minute, RPM, RPM high RPM पे हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग वर्क करती है या फिर लो आरपीएम पे हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग वर्क करती है? इससे ही समझ आ जाएगा कि आपको पता है। कपलिंग ऑफ आईडी फैन, अच्छा हैवी लोड। मैंने जो क्वेश्चन पूछा है हाई आरपीएम पे कौन सी बियरिंग होगी, हाइड्रोस्टैटिक होगी कि नहीं होगी? हाई आरपीएम पे काम करती है, राइट। एंटी फ्रिक्शनल बियरिंग होती है, अच्छा हाई पे करती है, वेरी गुड। तो जितने भी लोगों ने हाई आंसर दिया है गलत है। जब भी कभी आप लोग हाइड्रोस्टैटिक बियरिंग के बारे में जाएंगे दो चीजें बिल्कुल याद रखिएगा, हैवी लोड होगा और बहुत ज्यादा हैवी लोड जब आ जाता है तो फिर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हैवी लोड के टाइम पे आप लोगों का जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं मेरे लाल, उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पर लो स्पीड, लो स्पीड, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा है what is the use और अ हर्मेटिक सील्ड कंप्रेसर। कह रहा है what is the use और नहीं of a hermetic sealed compressor. Hermetic sealed compressor क्या पढ़ा हुआ है हम लोगों ने? हर्मेटिक सील्ड कंप्रेसर्स के बारे में हम लोग जानते हैं? हर्मेटिक सील्ड कंप्रेसर्स के बारे में हम लोग जानते हैं क्या, बताइए जरा, क्या पता है? क्या पता है हमें हर्मेटिक सील्ड कंप्रेसर्स के बारे में? क्या होता है hermetic sealed compressors? Domestic refrigerator में होता है, prevent the leakage of the refrigerant. अच्छा, लीकेज को रोकेगा, ऐसा लगता है आपको? बिल्कुल सही लगता है, एब्सोल्युटली करेक्ट है। Option number A, hermetic sealed compressor. Basically guys अगर मैं कंप्रेसर के बारे में बात करूं तो बहुत सारे कंप्रेसर्स होते हैं, ठीक है। अब इसमें हर्मेटिक सील्ड की जगह सेमी हर्मेटिक कंप्रेसर भी होता है, लेकिन उसमें भी कहीं ना कहीं लीकेज की प्रॉब्लम आती है। So this is the best जहां पर आपको लीकेज नहीं मिलेगा कंप्लीटली। अ, किसके थ्रू हम इसे सील करते हैं, तो याद रखिएगा वेल्डिंग करके हम इसे सील करते हैं, परमानेंट वेल्डिंग से हम इसको प्रॉपरली सील कर देते हैं इस कंप्रेसर को, ठीक है। तो, अ, इसका एक ड्रॉबैक भी यही है कि कम, मतलब एक बार बन गया तो बन गया, है ना, तो ये वाली चीजें, लेकिन लीकेज नहीं होती। अगला क्वेश्चन कह रहा है if the back pressure is low enough, and the throat is sonic then the Mach number is more than 1 in a dash section during the flow in a convergent divergent nozzle, है ना। इसका आंसर बताइए गाइस, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Let's see how many of you can give the answer. Hi Gaurav, बताओ भाई इसका आंसर बताओ, देखें जरा, आ देखें जरा किसमें कितना है दम। बहुत क्लियर नहीं दिख रहा हमें, तो प्रॉपर क्लियर दिख रहा है। आंसर डी दिया जा रहा है, diverging, Mach number is more than 1। हाँ, कॉपी करके देख करके आंसर देना है तो अब तो इससे ज्यादा इजी क्या हो सकता है, है ना। जब आंसर देना है वो भी कॉपी करके देना है तुम लोगों को, तो इससे आसान क्या हो सकता है। देखो भाई साहब, देख करके नकल मार के आंसर दिए जा रहे हैं।
ओके, तो डाइवर्जिंग के केस में जो आपका मैक नंबर होता है that is greater than one. Whenever we are talking about the throat, यहाँ पे आपका मैक नंबर क्या होता है, वन होता है। और अगर मैं कन्वर्जिंग के बारे में बात करूँ तो मैक नंबर क्या हो जाता है, लेस देन वन हो जाता है। एंट्री के बारे में बात करूँ तो एंट्री में भी जैसे कि जहाँ से एंट्री कर रहे हो वहाँ से तुम जाओगे तो मैक नंबर लेस देन वन पे ही रखना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, that is option number D, नकलचियों। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कह रहा है intake air filters are provided in the compressor primarily to dash from the suction air. अब बताओ भाई साहब, इनटेक एयर पे जो फिल्टर्स लगाए जाते हैं उनका काम क्या है? इसीलिए मैं डायग्राम नहीं देगा। अरे रवि झूठ मत बोलो बेटा, डायग्राम देख के आंसर दे रहे हो और बोल रहे हो हमने आंसर में डायग्राम देखा ही नहीं। वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया, क्या बात है। आज तो आप लोगों का मोटिवेशन अच्छा जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए अजिंक्य कह रहे हैं remove the dirt and moisture, yes absolutely. Okay, option number D दिया जा रहा है, option number D, option number A, option number A, option number A, option number D, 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 D. तो बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन नंबर डी दिया है, तो डी पर ताला लगा लेते हैं। अब गाइस एक बात सोचो, इतने सारे लोग डी दे रहे हैं इसलिए आपने आंसर डी दिया है, और इनमें से कुछ बहुत सारे लोग हैं, बहुत थोड़े लोग हैं जिन्होंने आंसर ए दिया। जब सब लोग डी दे रहे थे तो उनका ए देने का रीजन क्या था, किसी ने सोचा? क्या किसी ने सोचा कि भाई उनका ए देने का रीजन क्या था? हम्म, देशराज भी देखो ए दे रहे हैं, सब लोग डी दिया लेकिन देशराज ने ए दिया। और कोई? चलो मैं बता देता हूं, उनका ए देने का रीजन ये था कि वो थोड़ा कंफ्यूज थे, क्योंकि ऑप्शन नंबर ए घनघोर गलत है। इसका correct answer option number D है। भाई साहब इनटेक एयर फिल्टर्स के बारे में जब हम बात करेंगे तो एयर फिल्टर्स का मॉइस्चर से कोई लेना देना नहीं है। एयर फिल्टर का सिर्फ ये लेना देना होता है कि उनको सिर्फ और सिर्फ अपनी एयर से डर्ट को हटाना है, ठीक है। ये सिर्फ डर्ट को हटाता है, बाकी और कोई काम नहीं करता है। इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा while running through a bent cycle okay remains stable due to. कह रहा है आप लोगों में से कभी कोई खतरों के खिलाड़ी बना हो और इस तरीके से जूम करके साइकिल लेके जा रहा हो, तो जब हम साइकिल लेकर के ऐसे जाते हैं उसके बाद भी जब बेंड साइकिल होती है, मुड़ी हुई साइकिल होती है, उसके बाद भी वो क्या करता है, स्टेबल रहता है। ऐसा क्यों होता है? एक्सप्लेन ए। क्या एक्सप्लेन ए? पुराने वाले क्वेश्चन का मॉइस्चर और इनटेक एयर। और विकास कुमार एक्सप्लेन ए क्या होता है? तुम ये क्या मुझे गूगल एलेक्सा समझ लियो क्या? हाँ ओके, इसका answer centrifugal action. Very good, very good guys, बहुत ही बढ़िया, क्या बात है। तो ऑप्शन नंबर सी घनघोर गलत है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर एक गायरोस्कोपिक एक्शन। ठीक है गाइज, आप लोगों ने शायद ये वाली बात ध्यान नहीं दी। आपसे बेंड साइकिल के बारे में बात करिए, बेंड साइकिल का मतलब आप लोगों को खतरों के खिलाड़ी बोल दिया तो क्या सीधा मौत के कुएं में ही साइकिल चलाओगे? <laughs> क्या सीधा का सीधा मौत के कुएं में सीधी सीधी साइकिल चला रहे हो? नहीं ना भाई। अरे बाबा, हम्म, हम्म, कुछ है नहीं मेरे पास जिसको मैं दिखा सकूं। चलो ये माइक है, थोड़ा सुनना। जब मैं माइक को इस तरीके से पकड़ के इस तरीके से ऐसे घुमाऊंगा, ऐसे दिख रहा है, जब मैं माइक को ऐसे घुमाऊंगा तब सेंट्रीफ्यूगल एक्शन लगेगा मेरे लाल। <laughs> जब माइक को ऐसे बिल्कुल सीधा घुमाऊंगा तब जाके सेंट्रीफ्यूगल एक्शन लगेगा। लेकिन अगर उसके पहले मेरी साइकिल बेंड हो रही है तो भाई साहब साइकिल के साथ क्या वाला सीन है। मान लो अगर तुम इस तरीके से किसी सर्कुलर पाथ में जा रहे हो तो सर्कुलर पाथ में तुम लोगों ने एक चीज देखी होगी कि आगे की तरफ भी बढ़ रही है और साथ में ये इस साइड भी जाने की कोशिश कर रही है, और इसीलिए आप लोग इसके रिजल्टेंट में थोड़ा सा मुड़ते हो, राइट। और गायरोस्कोपिक इफेक्ट यही तो कहता है। भूल गए? हाँ, देख करके कंफ्यूज हो गए। समझ आया जो मैं कहना चाह रहा हूं कि भाई क्यों हमारी गाड़ी इस तरह टिल करते हैं, just because of the maintaining of that gyroscopic couple जो लग रहा है, है ना, उसी लिए हम लोग करते हैं। ठीक है, मैं भी फ्लो फ्लो के चक्कर में बह गए, बह गए। <laughs> यही होता है मेरे लाल, इसीलिए मैं कहता हूं कि आप लोगों को थोड़ा सा सोच के आंसर देना है। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, है ना। कॉन्फिडेंस ज्यादा बढ़ जाता है तो कहीं ना कहीं कोई क्वेश्चन ले ही जाता है। चलो क्वेश्चन कह रहा है range of the coefficient of discharge for a venturi meter is. इस क्वेश्चन में कोई गलतियां मत करना, क्या मतलब बेकार में तुम लोगों को मैं छत से धक्का दे दूं, है ना, क्या मतलब होगा बताओ। आंसर ऑप्शन नंबर सी दिया जा रहा है point nine five two nine seven, that is absolutely correct. Guys coefficient of discharge से आप लोगों के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो coefficient of discharge, coefficient of contraction and coefficient of velocity, इनके रिलेशन, इनकी वैल्यू ऑरिफिस के लिए और वेंचुरी के लिए, सबके लिए याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कह रहा है the dash part of the vapour compression cycle produces refrigeration effect. कह रहा है वीसीआरएस में ऐसा कौन सा पार्ट है जिससे रेफ्रिजरेशन का इफेक्ट आता है। चलो अब यही वाली बात हो गई है तो थोड़ा सा इसको और कर लेते हैं अच्छे से, ठीक।
ओके, कोई एक क्वेश्चन था फ्लैश चैम्बर का। हम्म, आंसर ऑप्शन नंबर है evaporator is that is absolutely correct answer. Guys हम लोग जब इवेपोरेटर के बारे में बात करते हैं तो हमारे दिमाग में एक चीज आ जाती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, इवेपोरेटर से पढ़ते हुए हमारे दिमाग में एक टर्म आता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लैश चैम्बर, राइट। बहुत सारे लोगों को इसमें कंफ्यूजन है और बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि कोई कुछ भी बोलता है, कोई कैसे भी देख लेता है, कुछ भी कि भाई साहब इसमें फ्लैश चैम्बर है, कोई एक अलग से डिवाइस लगा दी है तो सीओपी तो हमारी अच्छी हो ही जाएगी, है ना। प्रैक्टिकली करके देख लो अच्छे से, बिल्कुल बहुत बिल्कुल इत्मीनान से प्रैक्टिकल करके देख लो, सीओपी पे इतना सा भी फर्क नहीं आएगा, इत्तू सा भी फर्क नहीं आएगा सीओपी पे, बिल्कुल भी फ्लैश चैम्बर से बिल्कुल भी फर्क नहीं आता, ठीक है। SSC JE ने, स्पेशली SSC JE की अगर मैं बात करूं तो SSC JE ने बिल्कुल अच्छे से बोल करके रखा हुआ है, आंसर में डी दिया है that there is no effect of the, uh, coefficient of performance because of this flash chamber. Coefficient of performance में फ्लैश चैम्बर के होने का कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। फ्लैश चैम्बर किस लिए यूज किया जाता है? To reduce the size of evaporator, reduce the size of evaporator. Evaporator के साइज को रिड्यूस करने का सिर्फ और सिर्फ इकलौता यही काम है, उसके अलावा और कोई काम नहीं है मेरे भाई। अब कहते हैं कि सर सिंगल स्टेज लिखा हो तो, अब तुम एक बात बताओ, मान लो हमने एक टर्म ले लिया सिंगल स्टेज, ठीक है। सिंगल स्टेज कहने का मतलब भाई एक ही स्टेज है, जो तुम वीसीआरएस का पूरा का पूरा सिस्टम बनाते हो यहां पर, राइट। अब ये क्या है, ये सिंगल स्टेज ही तो है, यहां पर कौन सी मल्टीपल स्टेज दिख रही है? तो अब कहने का मतलब तो वही है कि मैंने आम खाया, मुझे स्वादिष्ट लगा, मैंने एक आम खाया, मुझे बहुत ज्यादा स्वादिष्ट लगा, नहीं मैंने एक आम खाया, मुझे जो मैंने पहले आम खाया था उससे ज्यादा स्वाद लगा। यार क्या बात कर रहे हो भाई, हाँ आम तो आम है ना। हाँ तो मल्टी स्टेज के बारे में बात करो, यहां पर कहीं और जाओगे तो उससे भी फ्लैश चैम्बर का काफी फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन बात तो सिंपल सी वही है ना कि हम लोग जब भी कभी फ्लैश चैम्बर के बारे में बात करो, अगर सिंगल स्टेज दिया तो single stage is nothing but it is a normal VCRS. और जब एक ही स्टेज की बात हो रही है तो जब वीसीआरएस पे ही काम कर रहे हैं तो फ्लैश चैम्बर के लिए हमने पढ़ा it is use to reduce the size of evaporator, फिर इसमें कुछ और था ही नहीं।
आम तो आम ही है बिल्कुल, वो थोड़ी ना बदल जा रहा है। हाँ अब तुम बोलो मैंने दो आम खाया तो मुझे ज्यादा मजा आया, तो फिर मुझे थोड़ा सा फील भी आई कि अच्छा ऐसा हो सकता है, है ना, कि भाई पेट भर गया हो, ज्यादा अच्छा रहा हो, है ना। और बात एक बार वही भी आ जाती है कि भाई साहब एक आम और दो आम, तो अब यही वाला सिंपल सा फंडा है, single stage, multi stage, double stage. तो जब डबल स्टेज की कहानी आएगी तब हम देखेंगे, लेकिन डबल स्टेज हमारे सिलेबस में ही नहीं है, सिंगल स्टेज ही है, वही अपन ने पढ़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कह रहा था the degrees of the freedom of a pure substance at the triple point will be. Triple point पे प्योर सब्सटेंस का डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है? एसएससी वालों ने भी आंसर यही दिया हुआ है मोहित, एसएससी वालों ने ही बोला है there is no effect on the of COP on flash chamber, मतलब because of flash chamber, COP से कोई भी फर्क नहीं होता, ठीक है। चलो इसका answer option number C zero दिया जा रहा है। Answer option number C zero सही है, राइट। ओके, कहां से निकाला हम लोगों ने? गिब्स फेज रूल से। F plus P will be equals to, चलो ऐसे लिख देते हैं, C plus two. Degree of freedom निकालनी है, फेज कितने दिए हुए हैं? तीन। कंपोनेंट प्योर सब्सटेंस है तो हम वन ही लेंगे, प्लस टू। अब एक में दो जोड़ो तो कितना आएगा? तीन, और तीन में से तीन घटा दो, दो तीन एक जीरो जीरो, तो एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी? जीरो। डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या हो जाएगा? जीरो। अब गाइज इस चीज को अगर मैं तुम लोगों को थोड़ा सा अलग तरीके से बताऊं, ठीक है, मान लो अगर मैंने यहां पर लिख दिया गोल्ड, सोना है सदा के लिए, फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने प्योर सब्सटेंस काट दिया, फॉर ये लिख लो यहां पे प्योर सब्सटेंस के लिए जीरो बिल्कुल सही है। अब मान लो मैंने यहां पर गोल्ड लिख दिया, सोना है ना, कनक, अब क्या होगा degree of freedom? Very good Pranshu, very good. Brajesh अब देख लो यार, अब हम क्या ही बोले। अगर गोल्ड प्योर है तो जीरो, अच्छा प्योर गोल्ड है भाई, भाई लिख लो गोल्ड है और ये प्योर भी है, चौबीस कैरेट का गोल्ड है, ठीक है, कोई मिलावट नहीं है इसमें, प्रॉपर गोल्ड है। अब बताओ, अब बताओ क्या होगा? प्योर है बिल्कुल, चौबीस कैरेट का, चौबीस कैरेट का सोना है।
सुबह आदत होती है ना, ये भी पढ़ लें, यहाँ से भी पढ़ लें, वहाँ से भी पढ़ लें, तो जब आदत होती है तो फिर उसमें परेशानी भी होती है क्योंकि डाउट आ जाता है और एग्जाम टाइम पे ऐसे डाउट आएंगे, बस आ जाएगा स्वाद। ओके, वन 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 टू, अभी कोई बोल रहा था प्योर है तो जीरो आएगा। ओके गाइस देखो, अब एक बात बताना जो चीज मैं तुम लोगों से पूछना चाहता हूं, बहुत ही सिंपल सा फंडा बताऊंगा, बहुत सिंपल सा, तुम लोगों को सुन करके भी अच्छा लगेगा। अगर मैंने बोला है गोल्ड है, प्योर सब्सटेंस है, सारी चीजें हैं, तो क्या मैं यहां पर ये वाली बात बोल सकता हूं कि अब जो मेरा फंडा होगा, ये पेन वाला है कहां, अच्छा यही तो है, हम्म, अब जो मेरा फंडा होगा वो ये वाला नहीं होगा, राइट। क्यों? क्योंकि क्या गोल्ड इवेपोरेट होता है? कभी नहीं, गोल्ड कभी भी इवेपोरेट नहीं हो सकता। और अगर गोल्ड इवेपोरेट नहीं होगा तो यहां पर फॉर्मूला लगेगा P plus F equals to C plus one, right. P phases, कितने फेज पॉसिबल हैं इस गोल्ड के? गोल्ड के कितने फेजेस पॉसिबल हैं बताओ? अभी गोल्ड है, अभी गोल्ड है, दो फेजेस पॉसिबल है, वेरी गुड। अभी जब मैं गोल्ड के बारे में बात कर रहा हूं इन जनरल, इसको मैं सॉलिड स्टेट में लेकर के जा रहा हूं, तो अभी इसका फेज कितना दिया हुआ है कि ये सॉलिड में है, राइट। डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना है तो दो फेजेस हमें पता है और यही चीज मैं इसको मैं प्रूव करूंगा। अभी ये किस में है? सॉलिड स्टेट में, तो इसका फेज कितना है? इसका फेज है सॉलिड का वन। डिग्री ऑफ फ्रीडम हमें निकालनी है और कंपोनेंट कितना है? वन प्लस वन। यहां से एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी? वन। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम वन कहने का मतलब क्या है कि आप लोगों का जो गोल्ड है या तो वो सॉलिड स्टेट में रह सकता है, जिस तरीके से आपकी गर्दन में या फिर अंगूठियों में हाथ में अपने पहना है, या फिर वो लिक्विड स्टेट में हो सकता है। तो इसका टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना निकलेगा? टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम निकलेगा टू। समझ में आया? एट ट्रिपल पॉइंट मत निकालना, ये कट कलट जाएगा अगर तुम प्योर सब्सटेंस सिर्फ गोल्ड का निकाल रहे हो, क्योंकि ट्रिपल पॉइंट में नहीं आएगा, एक ही आएगा। Total degree of freedom gold की दो हो सकती है। अभी वो सॉलिड में है तो अभी उसके पास कितनी डिग्री ऑफ फ्रीडम बची? एक ही बची, वो लिक्विड और बन सकता है क्योंकि सॉलिड में तो पहले से है। टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम उसके पास दो है। जैसे हम लोग वाटर है, अगर वाटर की आप डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना चाहें तो कितनी होगी वाटर की? तो वाटर की डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगी टू, वो आइस में भी कन्वर्ट हो सकता है और, और वेपर में भी कन्वर्ट हो सकता है। अगर मैं वेपर की बात करूं तो कितनी होगी डिग्री ऑफ फ्रीडम? 2, वो लिक्विड और सॉलिड दोनों में हो सकता है। तो इस तरीके से आपको समझना पड़ेगा कि टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होती है और एक्चुअली में हम कितनी डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालते हैं। इसमें ट्रिपल पॉइंट कहने का मतलब है गोल्ड के लिए नहीं, नहीं है मेरे भाई, ट्रिपल पॉइंट नहीं है, सिर्फ गोल्ड की डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात थी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा है that the triple point water is dash mm of Hg। क्या बात है यार, इसे कहते हैं क्वेश्चन का जलवा। बताओ मेरे लाल, बोलो ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर पे कितना होता है? बोलो मेरे लाल, जल्दी बोलो। यही लोचा था, समझ आ गया मेरे भाई। सुबीर मजा आया, मजा आ गया। ऑप्शन नंबर डी। कैसे निकाला भाई? सिंपल सी बात है। ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर के बारे में अगर मैं बात करूं तो ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर पे इसका प्रेशर कितना होता है, तो ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर पे इसका प्रेशर होता है 611 पास्कल, है ना, 611 पास्कल। चलो रो की वैल्यू कितनी है एच जी के लिए, वो है अप्रोक्सीमेटली 13,600, ठीक, ओके। फिर मल्टीप्लाई करो किसका, फिर मल्टीप्लाई करो जी का, जी की वैल्यू 10 ले लेते हैं, इनटू एच, एच अभी मीटर में आएगा, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। एम एम में करना है तो यहाँ पे 1000 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। बस सॉल्व कर लेते हैं, 611 डिवाइडेड बाई 13,600 गुणे 10, एम एम पे निकालना, 1000 से मल्टीप्लाई करते हैं, तीनों जीरो उड़ा देते हैं, ये तीन जीरो यहाँ से, ये तीन जीरो यहाँ से, एक सौ छत्तीस बटे छह सौ ग्यारह। सॉल्व करो, तेरह इकन्नम तेरह, तेरह दूनी छत्तीस, तेरह तीन उनतालीस और तेरह चौके बावन, तो बावन और तेरह पचे पैंसठ हो जाएगा, तो पांच से ज्यादा नहीं हो सकता, चार से कम नहीं हो सकता, तो मतलब चार और पांच के बीच में आंसर आना चाहिए, और चार और पांच के बीच में आंसर अगर आएगा तो वो सिर्फ एक ही ऑप्शन है, that is 4.58, answer option number D. The next question on screen it is saying that the process of cooling the refrigerant in vapor compression refrigeration system known as subcooling is done before. बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? What will be the answer for this question? बहुत ही सिंपल सी कोशिश है आप लोगों को अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन कराने की, सो दैट आपको काफी अच्छे से फायदा हो सके।
ब्रजेश समझ नहीं आया मुझे, कहना क्या चाह रहे हो मेरे भाई, मुझे तो नहीं आया समझ में। Okay, B for throttling answer दिया जा रहा है ऑप्शन नंबर बी। अच्छा ऑप्शन नंबर सी, सी है थ्रॉटलिंग। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर गाइस होगा क्या, ऑप्शन नंबर सी। देखो सिंपल सा फंडा है, इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला है that the process of cooling the refrigerant in vapour compression refrigeration system known as sub cooling is done before. Before में आ गया तो मतलब किसके पहले किया जाता है, तो भाई सब कूलिंग ये है, देन उसके बाद ये आप लोगों का हीट रिजेक्शन, देन ये सब कूलिंग, अब यहां से होती है थ्रॉटलिंग, और फिर इस तरीके से ऐसे प्रोसेस जाती है और इस तरीके से बनाते हो। तो ये जो पॉइंट है this is known as what, this is known as the actual throttling. तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन कह रहा है dash can not be counted as a boiler mounting. इनमें से कौन सा बॉयलर माउंटिंग के तरीके से हम काउंट नहीं कर सकते, बताइए बताइए what will be the answer. Gaurav जितना जल्दी आप आंसर दोगे उतना जल्दी मैं आगे बढ़ जाऊंगा। बोलिए what will be the answer for this question. Option number B feed water pump, absolutely correct. Guys देखो अब इसे एक सिंपल सा फंडा है, जब भी कभी हम माउंटिंग्स के बारे में बात करते हैं तो माउंटिंग्स कहने का मतलब क्या हो जाता है, जो चीजों को सेफ्टी के लिए पहना जाए, है ना। अब जैसे कि for example blow off cock हो गया, फ्यूजिबल प्लग हो गया, स्टॉप वॉल्व हो गया, ये सारी चीजें आप लोगों की माउंटिंग्स के पे आ जाएंगी, लेकिन फीड वाटर पंप नहीं आएगा। फीड वाटर पंप नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये आप लोगों का कभी भी आ, उसके तरीके से यूज नहीं होगा, क्या बोलते हैं, माउंटिंग्स की तरीके से, राइट। फीड वाटर पंप आगे ही पहले ही लगा देते हो, बॉयलर पे तो लगाते ही नहीं हो, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Question is saying that the value of viscosity of an ideal fluid is. Ideal fluid की जो विस्कोसिटी होती है वो क्या होती है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। और guys after this session I will tell you about these questions, ठीक है, कि ये क्वेश्चंस मैं क्यों लेकर के आया आप लोगों के लिए, क्या बताना चाह रहा था मैं इस क्वेश्चन से, इन क्वेश्चन से एक्चुअली में।
Option number C zero, absolutely correct है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, that in a lithium bromide water absorption cycle dash is used as a refrigerant. कह रहा है LiBr lithium bromide and water जो है इसके एब्जॉर्बेंट का मतलब एब्जॉर्प्शन साइकिल में ये जो आप लोगों ने रेफ्रिजरेशन का कॉम्बिनेशन यूज करा है, रेफ्रिजरेंट्स का कॉम्बिनेशन यूज करा है, उसमें जो एज अ रेफ्रिजरेंट यूज किया जाएगा वो क्या होगा? अमोनिया। अमोनिया को यूज करते हैं हम लोग, नहीं होगा। Option number C ammonia, yes Anuj absolutely correct है। आप अमोनिया एज अ रेफ्रिजरेंट हम यूज कर सकते हैं। अच्छा ऑप्शन नंबर ए ही दोगे, चलो तो अगर आप ऑप्शन नंबर ए दे रहे हो तो भाई बिल्कुल सही है, क्योंकि ammonia as a refrigerant use किया जाता है अमोनिया प्लस वाटर में, और लिथियम ब्रोमाइड और वाटर में वाटर हो जाता है आप लोगों का refrigerant and L I B R as absorbent. ठीक है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा है U type of the configuration is possible in dash for pressure measurement. ये तो इतना सिंपल क्वेश्चन है ना, मतलब आप लोगों को खुद ही देख करके लग रहा होगा कि क्या हलवा क्वेश्चन है, है ना। हाँ और क्या, हलवा ही है, काजू किशमिश डालो खा लो, चलो बादाम भी डाल लो। आंसर क्या होगा? मैनोमीटर। भाई obviously U type manometer, U manometer के बारे में हमने पढ़ा है, यूट्यूब मैनोमीटर है ना, तो ये वही वाला मैनोमीटर है, इसके बारे में हमेशा याद रखिएगा। Option option number A will be the correct answer. Next question is saying that dash boiler involves the circulation of the water by natural convection. इसको भी मैंने करवाया हुआ है, नेचुरल फ्लो हो रहा है, नेचुरली यहाँ पर कन्वेक्शन के थ्रू आप लोग यहाँ पर हीट ट्रांसफर कर रहे हो। बॉयलर का जो सर्कुलेशन है उसमें बॉयलर में वाटर सर्कुलेशन बेसिकली किससे हो रहा है? नेचुरल कन्वेक्शन से। ये किसमें आप लोगों को देखने मिलता है? ये बेंसन में देखने मिलता है, वेलॉक्स में देखने मिलता है, लेमोंट में देखने मिलता है, या फिर बेबकॉक और विलकॉक्स में देखने मिलता है? ओके, हलवा है क्या? <laughs> ओके, आंसर इसका option number A, option number A will be the correct answer. The next question on the screen, it is saying that dash is the presentation of the anti-knock value of the diesel fuel. Diesel fuel में जो एंटी नॉक वैल्यू होती है वो किससे देखी जाती है? सीटेन नंबर से, ऑक्टेन नंबर से, डीजल कंटेंट से, या फिर फ्यूल नंबर से? किससे देखा जाएगा? बेंसन फोर्स है, वेरी गुड स्वयं सावम, क्या था नाम मैं पढ़ ही नहीं पाया, उसके पहले ही चला गया, Sawan. Okay, option number A cetane number से, यस भाई साहब anti knock value cetane number. अब अगर तुम लोगों से सीटेन नंबर का क्वेश्चन पूछ ले तो सीटेन नंबर और ऑक्टेन नंबर के बीच में रिलेशन क्या होता है मेरे लाल? सीटेन नंबर और ऑक्टेन नंबर के बीच में रिलेशन क्या होता है?
किसी को पता है सीटेन नंबर और ऑक्टेन नंबर के बीच का रिलेशन? एग्जाम को अब तीन दिन बचे भाई, एक तारीख को एग्जाम है ना, आज छब्बीस है, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, चार दिन बचे हैं आई गेस, है ना। अट्ठाईस और उनतीस को लगाऊंगा मैं क्लास, अट्ठाईस को भी आपकी क्लास होगी और उनतीस को भी होगी, ठीक है। फॉर्मूला बताओ, ये तो मुझे पता है, sixty minus octane number by two, sixty minus octane number by two, octane minus two, sixty minus octane number by two, twenty minus octane number by two नहीं होता है, sixty minus octane number by two. Okay good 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 great, sixty minus octane number by two. यहां पर मैंने आप लोगों को एक चीज और बताई थी कि एक ऐसा नंबर होता है जहां पर सीटेन नंबर और ऑक्टेन नंबर सेम हो जाते हैं, किसी को याद है? यहां पर मैंने आप लोगों को एक फॉर्मूला और बताया था, मतलब एक तरीका बताया था जहां पर आप लोगों को पता है कि सीटेन नंबर और ऑक्टेन नंबर दोनों सेम हो जाते हैं। सीटेन और ऑक्टेन सेम कब होते हैं? देखो, अगर गुड सीटेन नंबर का फ्यूल है वो पेट्रोल इंजन के लिए सबसे बकवास है, और अगर गुड ऑक्टेन नंबर का फ्यूल है वो डीजल इंजन के लिए सबसे बकवास है। ये चीज याद रखिएगा। बताओ, चालीस, वेरी गुड, हाँ सिर्फ लेस देन सिक्सटी है, अच्छा चालीस, वेरी गुड गाइज। एक ऐसा नंबर है चालीस जहां पर आपका सीटेन नंबर भी अच्छा होता है और ऑक्टेन नंबर भी अच्छा होता है, राइट, दोनों की वैल्यू सेम होती है, लेकिन ये फ्यूल अच्छा नहीं होता। ये फ्यूल बहुत खास इफेक्ट आप लोगों का ना ही ऑक्टेन मतलब पेट्रोल में दिखा पाता है और ना ही डीजल पे दिखा पाता है, राइट। तो चालीस का है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर ये रहा। अगला क्वेश्चन कह रहा है that specific energy dash at the critical depth of a given discharge in a channel is. मैं थोड़ा छुपा लेता हूं वरना तुम लोग कॉपी पेस्ट तो मार ही लियोगे, अभी तक जब तक क्वेश्चन पढ़ रहा था तब तक तो देख ही लियोगे आंसर, है ना। नकलचियों, अभी नहीं देखे होगे तो तुरंत देखेंगे, तुरंत बैक करेंगे, है ना। यूट्यूब में तो बैक करने का भी ऑप्शन है, तुरंत पीछे जाओ पीछे जाओ, डायग्राम बनाया, देखो देखो जल्दी देखो जल्दी देखो, देख लिया, ये देखो पीछे करके देख लिया सबने, सब लोगों ने पीछे करके देख लिया। सही है बेटा, सही है नकलचियों, जैसे ही डायग्राम दिखता है तुरंत ही पीछे करके सब लोगों ने देख लिया है।
बोलो सर पहले नहीं देखते, लेकिन आपने बताया कि अच्छा हाँ पीछे करके भी तो देख सकते हैं, तुरंत देख लिया। ओके, इसका आंसर क्या हो जाएगा? That is minimum, right guys. देखो स्पेसिफिक एनर्जी में हम लोगों को हमेशा लगता है कि भाई क्रिटिकल डेप्थ में स्पेसिफिक एनर्जी बढ़नी चाहिए, बट बढ़ती नहीं है। जो आप लोगों के स्पेसिफिक एनर्जी और क्रिटिकल डेप्थ के बीच का जो डायग्राम बनता है वो ऐसा बनता है, ऊपर आप लोगों को सब क्रिटिकल मिलेगा, नीचे आपको सुपर क्रिटिकल मिलेगा, और ये वाला जो पॉइंट है दिस इज द पॉइंट जिसको हम बोलते हैं क्रिटिकल पॉइंट, राइट। अब यहां पर आप लोगों को ये जो डेप्थ दिख रही है, ये डेप्थ, ठीक है, ये डेप्थ, ये आपकी क्रिटिकल डेप्थ, और ये जो डिस्टेंस दिख रहा है ये यहां से लेकर के यहां तक का, ठीक है, ये आप लोगों का क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी। और स्पेसिफिक एनर्जी के क्रिटिकल पॉइंट पे, मतलब इस पॉइंट पे आप लोगों की जो स्पेसिफिक एनर्जी होती है वो सबसे कम होती है, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर ये रहा। Question is saying that in stream nozzle heat supplied to the steam during the expansion process equals to <laughs> मैं नहीं दिखाऊंगा। <laughs> ओके, देख लो भाई, बताओ इसका आंसर क्या होगा। हम्म, answer option number A, very good. मजा आया रिवीजन करके? मजा आया रिवीजन करके? Answer option number A, that is zero. Zero will be the correct answer. भाई साहब सिंपल सी बात है, स्ट्रीम नोजल के बारे में बात कर रहे हैं, पहले तो स्ट्रीम नहीं होता, स्टीम नोजल होता है। Heat supplied of the steam during expansion process will be. अब जब आप हीट सप्लाई के बारे में बात करते हो और ये हम बात कर रहे हैं स्टीम नोजल की, तो क्या स्टीम नोजल पे हीट सप्लाई की जरूरत पड़ती है? नहीं। Answer zero, absolutely correct answer. अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर ये रहा। Question is saying that density of an ideal fluid is always zero. Zero. मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सर ऐसा क्वेश्चन पेपर में सारे मिल जाएं तो मजा आ जाए। ओके चलो, आप लोगों में से बहुत सारे लोग हैं जिनको नहीं पता है, तो मैं चलो बता देता हूं अब आप लोगों को। कल मैंने कुछ कमेंट्स पढ़े चैट बॉक्स में, मैंने रिसेंटली इस तरीके से मैं चेक नहीं करता, लेकिन कल ऐसे ही मैं देख रहा था। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर एक कांस्टेंट होगा, ठीक है। गाइज मैंने रिसेंटली अभी आप लोगों का पेपर देखा है ना, और कोई चैट बॉक्स में कोई स्टूडेंट था जो बोल रहा था कि इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन करा रहे हो, कुछ नए क्वेश्चंस लेकर के आओ, इस तरीके के क्वेश्चन अब SSC JE में नहीं पूछे जाते हैं, है ना, और क्वेश्चंस का लेवल बहुत तगड़ा आने लग गया है SSC JE में, SSC JE, SSC JE, SSC JE, पता नहीं क्या था। मैंने कहा भाई रिसेंट पेपर उठाते हैं।
आज स्टूडेंट्स को रिसेंट पेपर करा देते हैं। ये पेपर आप लोगों का रिसेंट का है, this is a recent paper जो आप लोग अभी सॉल्व कर रहे हो SSC JE Mechanical engineering का। समझ में आया? और अगर आप इस रिसेंट पेपर को देख करके बोल पा रहे हो कि पेपर बहुत सिंपल आ रहा है, तो एक्चुअली में पेपर सिंपल आता है, बस हमें पता नहीं होती चीजें। और जब हमें पता नहीं होती ना चीजें, तब यहां पर आप लोगों को समझ में आता है कि भाई साहब ये बहुत टफ लग रहा है। जब पता होती चीजें बहुत सिंपल लग रहा है। कुछ टफ या कुछ सिंपल नहीं होता। If you know the thing everything is simple, if you don't know the thing हर चीज टफ है, ठीक है। तो बस इतना समझ के रखो, है ना। और ये आपका pyq पेपर था जो एक्चुअली में मैं उठा के ही ले आया। मैं क्या एक बार करा देता हूँ सब लोगों का जो दिमाग में था ना कि बहुत टफ पेपर आता है, चार लोग बोल देते हैं अभी रिसेंट के क्वेश्चंस देखो हवा नहीं लगती है, क्योंकि आपने पढ़ा नहीं है मेरे लाल। पढ़ लोगे ना तो हवा छोड़ो, तुम एसी लगा के आ जाओगे एग्जामिनर के सामने। एक बार पढ़ के तो देखो, एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर करके देखो। जब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं तो आप लोगों को पेपर बन जाता है। मॉक में ऐसे क्वेश्चंस क्यों नहीं आते? क्योंकि जब भी कभी हम लोग अड्डा का मॉक ट्राई करते हैं, जब भी कभी हम लोग अड्डा का मॉक बनवाते हैं, तो हम हमेशा एक लेवल अप बनवाते हैं, हमेशा। क्योंकि जिस लेवल पे तुम्हारी तैयारी या फिर जिस लेवल के क्वेश्चंस आने हैं उस लेवल के क्वेश्चन की प्रैक्टिस तो मैं करवाऊंगा ही करवाऊंगा। साथ में तुम लोगों को एक लेवल अप दे देते हैं कि अगर कहीं पर कुछ भी गड़बड़ हो रही है, अगर कहीं पे कुछ भी कुछ अनसर्टेनिटी आती है कि भाई क्वेश्चन किसी और जगह से आ गए, तो एटलीस्ट तुम लोगों के पास वो भी अपॉर्चुनिटी हो कि तुम उस चीज को पढ़ सको, तुम उस चीज को समझ सको। इसलिए जो अड्डा 24/7 के मॉक होते हैं वो थोड़े से टफ बनाए जाते हैं। उसका स्ट्रैटेजी ही यही है कि जब आप टफ थोड़ा सा करके बैठे होगे तो चीजें और थोड़ा सा सिंपल लगेंगी, राइट, है ना। तो इस चीज को दिमाग में रखिए, क्वेश्चन बहुत सिंपल आएंगे, बहुत सिंपल। बस लेवल हमें इतना तगड़ा रखना है कि हमसे सब बन जाए, है ना। गलतियां करते हो इसलिए क्वेश्चंस कम हो जाते हैं, नंबर कम हो जाते हैं, क्वेश्चंस उतने ही रहते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर कह रहा है डैश टेक्निक यूजेस वो particles analysis using the lubricating oil for predicting the impending failures of the machine component. अब देखो ये क्वेश्चन आ गया। अब इस क्वेश्चन को देख करके एक बार दिमाग में आएगा कि हाय ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। Out of the syllabus engineering services का उठा करके क्वेश्चन दिया है इन्होंने, out of the syllabus engineering services का क्वेश्चन उठा के दिया है। समझ रहा हूं? ऐसा क्वेश्चन आएगा 95% लड़कों से नहीं बनेगा। तुम लोगों ने पहले पढ़ा होगा, तुम लोगों ने पहले क्वेश्चन लगाए होंगे, बनेगा। लेकिन अगर इसी तरीके का कुछ नया क्वेश्चन आ जाएगा तुमसे नहीं बनेगा। और नहीं बन रहा है उसमें यह नहीं है कि तुमसे बनती नहीं है चीजें, वो जानबूझ के डाली गई हैं ताकि कोई भी ना बता पाए, ठीक है। और वो क्यों नहीं तो तुम लोगों का जो कट ऑफ अभी 160 170 जा रहा है ना, तुम लोग कम नहीं हो, तुम लोग उस कट ऑफ को पहुंचा दोगे 190 192, और फिर बोलोगे कट ऑफ इतना जा रहा है, आउट ऑफ फुल, मतलब फुल आउट ऑफ हंड्रेड तुम हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करके आ जाओगे, और ये एसएससी कभी नहीं चाहेगा, इसलिए तुम लोगों के लिए ऐसा किया जाता है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा that is ferrography, ferrography ही इसका करेक्ट आंसर है, इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। फेरोग्राफी बोलो क्या होता है, ऊपर डेफिनेशन लिख दी है और नीचे उसका टर्म पूछ लिया कि एक्चुअली डेफिनेशन किसकी है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा है expansion of a steam in the Rankine cycle is assumed to be. अब भाई साहब रैंकाइन साइकिल के बारे में क्वेश्चन है, एक्सपेंशन ऑफ स्टीम के बारे में क्वेश्चन है, तुम्हें पता है कि भाई वीसीआरएस नहीं कि थ्रॉटलिंग लगे, अगर थ्रॉटलिंग नहीं है तो बाकी क्या बचा, सिंपल सा फंडा तुम्हें पता है, आंसर तुरंत दे दोगे। फिर उसका उपाय बताइए, जस्ट लीव it, जो चीज नहीं बनती छोड़ करके आ जाओ, या फिर ये सोच के आओ कि भाई कैलकुलेटिव रिस्क लेना है तो उनमें से कौन सी चीजें हैं जो अच्छे से कर सकते हो, कौन सी चीजें हैं जो नहीं कर सकते, है ना। रिस्क अच्छे से लो और रिस्क भी कैलकुलेटिव लो कि भाई इतना लेकर के चल सकता हूँ, सही है। हरिया एक देखो सिंपल सी बात है, हर दिन तुम्हारा नहीं होता है ना गाइस। कई बार ऐसा लगता है कि बताओ इतना पढ़ने के बाद भी एग्जाम में सिलेक्शन नहीं हो रहा, क्योंकि यार तुम्हारा दिन वैसा नहीं था, वो दिन तुम्हारा नहीं था, ठीक है। दिन तुम्हारा होने वाली बात जो सलमान खान के पिताजी हैं सलीम साहब, उन्होंने एक बहुत अच्छी बात बोली थी, और उन्होंने बिल्कुल सिंपल सी बात यह बोली थी कि जब तुम्हारा वक्त आएगा ना, और जब तुम्हारा वक्त आएगा तो ऐसा नहीं होगा कि जहां पे बॉल आ रही है वहीं पे तुम्हारा बल्ला जाएगा। ये तुम्हारा टैलेंट है कि बॉल जिस जगह पे आई तुमने उसी जगह पे बल्ला घुमाया। जिस दिन तुम्हारा वक्त आएगा तुम जिस जगह पे बल्ला घुमाओगे उस जगह पे बॉल आ जाएगी। इसे कहते हैं वक्त आना। तो वक्त आने में समय लगता है, वक्त को भी वक्त दो तुम्हारा वक्त बदलने के लिए। और इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C, that is isentropic. Throttling होगा ही नहीं, दो ही तरीके से एक्सपेंशन हम लोगों ने पढ़े हुए हैं, आइसेंट्रोपिक और रिवर्सिबल एडियाबैटिक, या फिर throttling process that is isenthalpic, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा है that the degree of the reaction of a turbine is defined as the ratio of dash drop to the total energy transfer. अब देखो ये क्वेश्चन देखने में बड़ा टफ है, तुम लोगों को पता है कि भाई क्या होता है, बहुत ही सिंपल सा है। डिग्री ऑफ रिएक्शन पूछा है, पढ़ाया हुआ है मैंने डिग्री ऑफ रिएक्शन, पढ़ाया हुआ है मैंने डिग्री ऑफ रिएक्शन। लक भी चाहिए सर, अगर लक नहीं है तो एग्जाम पास करने के बाद भी जॉब नहीं मिलती। अब देखो मेरे लाल, बात वही वाली है ना कि हम लोग लक के पीछे भागते हैं, मेहनत के पीछे नहीं भागते। और ये वाली बात आप सभी लोगों को पता है कि मेहनत जो इंसान करता है उसके साथ लक भी होता है, उसके साथ हर चीज हो जाती है। तो बस अपनी मेहनत पे भरोसा रखो, और लक साथ हो ना हो, तुम्हारी मेहनत इतनी तगड़ी होनी चाहिए कि तुम्हारा सिलेक्शन हो, है ना। जहां पे बल्ला घुमा रहे हैं वहां पे बॉल आए ना आए, जहां बॉल आएगी वहां तो बल्ला घूमना चाहिए। अब हमारे साथ क्या होता है, हम खड़े रहते हैं, हम कहते हैं हम हमारा लक अच्छा होना चाहिए कि बल्ला हम यहाँ घुमा रहे हैं तो बॉल यहीं आनी चाहिए, है ना। नहीं आ रही तो कोई बात नहीं, जहां बॉल आ रही है वहां तो बल्ला घुमाओ, वहां पे भी बल्ला नहीं घुमाना है, कहां से काम चलेगा। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, that is option number A. Option number A, static pressure drop to the total energy. पढ़ा हुआ है, कितनी बार पढ़ा है। Answer option number A absolutely correct है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा है a two stroke cycle engine dash as compared to a four stroke cycle engine of the same size will be. बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। एम एस धोनी का दिलीप ट्रॉफी में जब सिलेक्शन हो गया था उसके बाद वो जा नहीं पाया था, याद है? अब बोलो मेरी किस्मत ही खराब है, मैं क्या करता, क्योंकि नेचर ने उसको चूज करा था कूलेस्ट कैप्टन बनने के लिए। अगर वो वहीं चला जाता तो शायद वो पेशेंस नहीं ले पाता, उसको अभी और पेशेंस की जरूरत थी। नेचर ने बोला नहीं, इसको अभी और पेशेंस देंगे, पेशेंस दिया, फिर जा करके देखो। तो एक दिन तुम्हारा आएगा जिस दिन तुम सब कुछ बढ़िया कर ले जाओगे। Answer option number C, that is produces more power. क्या है? Two stroke cycle engine as compared to of the same engine size produces same power, sorry more power is absolutely correct answer. Guys two stroke engine की सबसे खास बात यही है कि सेम इंजन साइज में टू स्ट्रोक इंजन पावर ज्यादा सेव मतलब दे देता है, लेकिन एफिशिएंसी अच्छी नहीं होती। अब पावर की जिसको चाह है वो टू स्ट्रोक में जाए, वरना एफिशिएंसी की तो हर किसी को चाह है। क्वेश्चन कह रहा है in dash process the cross section of the bar is increase at the cost of reducing its length. सिखाया हुआ है, आंसर बताइए। सर टेस्ट सीरीज में 115 से 120 तक ही बन पा रहा है, डर लग रहा है। भाई 120 तक बन रहा है मतलब 80 क्वेश्चन है, 80 से 85 क्वेश्चन है जो आपसे नहीं बन रहे। क्या आप उन 80 से 85 क्वेश्चन की एनालिसिस कर रहे हो कि भाई वो क्वेश्चन क्यों गलत हो गए? उस दिन एसएससी बोलेगा सैलरी कितनी लोगे, डिस्कस कर लें। <laughs> सही है, बस सैलरी की क्या बात कर रहे हो sir. Okay, answer option number C. भाई अपसेट फोर्जिंग के बारे में आप लोग जानते होंगे, किसी को भी अपसेट कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हैं। कोई लंबा सा बंदा था, पकड़ उसको छोटा सा कर दिए, छोटा हुआ मोटा हुआ, अपसेट हो जाएगा। Upset forging will be the answer, right. चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहा है liquid enters in the centrifugal pump कहां से आता है? अरे यार ये तो सबको पता है, फ्रॉम द टॉप, है ना, सबको पता है फ्रॉम द टॉप. सुबीर अभी कंफर्म नहीं है मुझे, जैसे ही कंफर्मेशन मिलती है मैं बताता हूँ, ठीक है।
जैसे ही कंफर्मेशन मिलती है मैं बताऊंगा, मैं ग्रुप पे अपडेट कर दूंगा। उतना टाइम घर वाले नहीं देते, हाँ ये वाली बात है भाई, बिल्कुल सही बात है, घर वाले टाइम नहीं देते। तुम्हारे घर वाले तो दे भी दें, किसी और के घर वाले तो और भी टाइम नहीं देंगे कि लड़का बेरोजगार है। <laughs> समझ रहा हूँ, सब समझ रहा हूँ। तब क्या करना चाहिए? कुछ नहीं, इंतज़ार, है ना। जो मन का हो तो बहुत अच्छा, और अगर मन का ना हो तो और भी अच्छा, क्योंकि उसमें भगवान की मर्जी जुड़ी है, और जब भगवान की मर्जी जुड़ी है तो वो अपने बच्चों को इस तरीके से तो नहीं छोड़ेंगे, है ना, कुछ तो अच्छा सोच के बैठे ही होंगे। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, that is from the centre. ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। कह रहा है when fluid is flowing through a duct the total velocity at a point can be measured by. अब इसका आंसर आप लोग कहाँ देंगे? अपने होमवर्क क्वेश्चन में। This will be your homework question. कहाँ आंसर देंगे? कमेंट बॉक्स में। सेशन एंड होने के बाद कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। और गाइज मुझे बस एक चीज है जो मुझे आप लोगों से आज आंसर के साथ चाहिए। आज मैंने बिल्कुल रिसेंट ईयर का पेपर उठाया जो अभी रिसेंट में SSC JE का हुआ था, और उससे मैंने आप लोगों को ये चीज दिखाने की कोशिश करी कि पेपर इस लेवल का आता है और तुम लोगों की तैयारी कैसी है वो भी तुम लोगों को पता है। ठीक है, अगर तुम लोगों को इस पेपर में कोई भी क्वेश्चन गलत लगा या फिर अगर तुम लोगों का सब कुछ सही हुआ है तो आज अपने आप को परसेंटेज में मार्क्स देकर के जाना, या फिर ये बताना कि एक क्वेश्चन गलत हुआ या दो क्वेश्चन गलत हुए या फिर जीरो क्वेश्चंस गलत हुए, सारे के सारे बन गए। इसके बारे में आज कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बताना। ठीक है, चलो तो मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, सत श्री अकाल, शुभ रात्रि गाइस।